नमस्कार दोस्तों मैं प्रतीप आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके चनल GK24 नोलेज पर दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ इंपोर्टेंट कुछनों के बारे में बताना चाहता हूँ जो आपकी आगा में प्रिक्साई हैं हरियाना प्लिस हरियाना एसाई के लिए ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि उसके अंदर दोस्तों पसुपालन डेरिव बाग सम्मंदित कुछन जरूर आएंगे और दोस्तों आपके डी ग्रूप के अंदर भी कुछन पूछा जा सकता है तो इसको आप नोट जरूर कर लिए जिस भी मेरे प्यारे दोस्त को इसके बारे में जानकारी है तो बहुत अच्छी बात है और जिसको जानकारी नहीं है वो नोट जरूर कर लिए क्योंकि दोस्तों इसके अंदर से अक्सर एक्जाम के अंदर काफ़ी बार है परसंड जो है क्युस्टन आचुके हैं ये इंपोर्टेंट है नोट जरूर करें तो दोस्तों सबसे पहले क्या बात है इसके अंदर क्या दिया हुआ है न्यूज पेपर के अंदर दोस्तो आई हुई खबर है और मैं आपकी भी शेयर करना चाहता हूँ पसुपालन एमडेरी बाग को मिला लोगो तो दोस्तो हाली में जो है पसुपालन एमडेरी बाग को अपना लोगो मिला है और दोस्तो इसके अंदर क्या परतिक्चीन है तो दोस्तो इसके अंदर परतिक्चीन गाई, भैस, सवान, दोध, दोहने वाली मसीन, AI, कंटेनर और दोध को दर साया गया है तो दोस्तो ये इतना जादा important नहीं है, हमारे लिए क्या important है ये note आप करना कि परदेश के अंदर पसूदन कितना है तो दोस्तों ये क्यूशन एक्जाम के अंदर पहले आ चुका है तो वर्तमान में दोस्तों ये संख्या कितनी है परदेश के अंदर ये 89.20 लाख पसूदन है वर्तमान के अंदर हरियाना के अंदर ठीक है दोस्तो इसको जरूर नोट कर लें ये संख्या जरूर पूछी जाती है इसके साथ इसाथ दोस्तो उसके अंदर इस संख्या के अंदर गाई कितनी है और दोस्तों बैस कितनी है ये भी question important है आपसे exam के अंदर 100% पूछा जा सकता है तो दोस्तों गायों की संगा कितनी है 18.08 लाग जो है गाय है और बैस कितनी है दोस्तों 60.85 लाग जो है बैस है और दोस्तों आप जो है ये भेड, सुवर, उट को भी note कर सकते हैं ये ज़्यादा important नहीं है फिर भी दोस्तों कभी exam के अंदर आ जाएं तो आप इनको भी ठीक कर सकते हैं इनको note कर लेना दोस्तों सबसे ज़्यादा जरूरी तो बैस केवल गाय और बैस है इनको ज़्यादा याद रखना और note कर लेना फिर भी दोस्तों आप इन संखाओं को भी note कर सकते हैं अब दोस्तों क्या important है कि 2017-18 के अंदर परदेश में 89,000,000 तन दूद का उतपादन हुआ तो आप से ऐसा question पूछा जा सकता है कि 2017-18 के अंदर दूद का कितना उतपादन हुआ तो ये 89,000,000 दूद का उतपादन हुआ था ये इंपोर्टेंट है नोट कर लेना अब दोस्तों क्या important है हरियाना परदेश में परती वैक्ति दूद उतपादक्ता 1057 मिलिलिटर परती दिन के अनुसार देश में दूसरे स्तान पर है तो दोस्तों ये important आपके लिए इसको ज़रूर था वो सही था क्योंकि उस समय paar दोस्तों यही इतना ही जो है इसका उतपादकता चल रहा था इसलिए कुछिच्टन डाला गया था अब दोस्तों के अंदर जो दोद्परती वैक्ति परतना है वे 1057 मिलिलिलिटर है और दोस्तों इसके साथ साथ हर्याना दूसरे स्तान पर है इसके अंदर तो इस दोनों आप जोहें नोट कर लिए अब दोस्तों next जोहे कितना important है उसको नोट कर लिए न कि हर्याना राजेप्रदेश में 55,815,00,000,000 के साथ अंडा उत्पादन के अंदर दोस्तों देश चठेश जो देश में जो है हरियाना का कौन सा चठा स्तान है यह इंपोर्टेंट है दोस्तों आप जो है इसको मत करना 55855 लाग कितने अंडों के उत्पादन के साथ यह जरूर नहीं पर आप के लिए यह जरूरी है कि हर्याना का जो है अंडा उत्पादन के अंदर देश में कौन सा स्तान है चठा स्तान है इसको जरूर नोट कर लेना अब दोस्तों इंपोर्टेंट क्या है यह मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों यह जो छै पॉली क्लिनिक है यह इंपोर्टेंट है दोस्तों य पिर जो है दोस्तों जीन्द और रेवाडी के अंदर भी खुल गई और इनकी संख्या दोस्तों छे हो चुकी है यह इंपोर्टेंट है नोट जरूर कर लेंगा अब दोस्तों बात करते हैं एक अजार अठारा राज की पसु चिकित साले हैं यह भी इंपोर्टेंट है एक अजार आठ सो चोदार राज की पसु ओस दाले हैं यह भी इंपोर्टेंट है दोस्तों इनको भी आप जो है नोट कर लेना है इसके अंदर काफी क्यूशन है दोस्तों आपके एक्जाम की है कि हर्याना के अंदर सीमन बैंक कितने हैं यह कुछन भी पूछा जा चुका है कितने हैं दोस्तों दस और पहले दोस्तों यह आठ थी इनकी संक्या अब इनकी संक्या दस हो चुकिए पहले एक्जाम के अंदर दोस्ती कुछन आया हुआ था और उसमें पूछा गया था कि हर उत्पादन के अंदर कितने हैं तो दोस्त इसकी संख्यात तीन है ये भी important है इसको आप note कर लेना अब दोस्तों क्या क्या निइंपोटेंट थे इसके अंदर और क्या क्या आपने note करना था मैं यह पर से repeat कर देता हूं सबसे पहले दोस्तों है पसुदन कितने हैं 89.20 लाइज पसुदन अरियाना के अंदर यह इंपोर्टेंट है और दोस्त इसके अंदर गायों की संगा कितनी है तो 18.08 लाग जो है गाय हैं और बहस कितनी है दोस्तों 60.85 लाग जो बैस है इन दोनों को जो है आप नोट कर लेना अब दोस्तों 2017-18 के अंदर कितना लाग टन उत्पादन हुआ था दूद का ये नवा सी लाग टन जो है उत्पादन हुआ था हरियाना के अंदर दूद परती वैकती जो दूद उत्पादकता है वो कितनी है 1057 55855 लाग के साथ अंड़ा उत्पादन के साथ देश में कौन सा स्थाने दोस्तों ये चठा स्थाने इसको नोट कर लेना अब दोस्तों ये नोट कर लेना कीछ है पॉली कलिनिक है वरतमान में 1018 राज की पसू चिकित सा ले हैं 1,814 राज की पसू ऊस्दा ले हैं और 10 सीमन bank और तीन सीमन उत्पादन के अंदर है तो इनको आप जरूर नोट कर दोस्तों आपके बीच में यह important जो जानकारी मैंने share कर दी है और यह exam की दरश्टी से काफी मैतवपूर्ण है इसको नोट जरूर कर लेना और दोस्तों comment में आप जरूर बताना किस के बारे मैं आपको जानकारी थी या नहीं इसका जवाब जो है comment में देना देखते हैं दोस्तों कितने मेरे प्यारे दोस्तों को पता था कितने को नहीं पता था और नोट जरूर कर लेना इनको और याद कर लेना मिलते हैं दोस्तों अपनी नेक्ष्ट वीडियो में ऐसी जानकारी के साथ और मैं आपके लिए क्रंट अफेर और हरेना जिक्की की वीडियो लेकर आ रहा हूँ उनको भी आप जरूर देखना